हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम करेंगे एक्सरसाइज 14.5 का कोश्चन नमबर 8 तो कोश्चन नमबर 8 क्या कहता है ड्रॉअ सर्किल आफ रेडियस 4 सेंटीमीटर ड्रॉअनी 2 आफ इट्स कॉर्ड पहले हमें एक सर्कल बनाना है जो की 4 सेंटीमीटर का हो और फिर उसमें हमें कोई 2 कॉर्ड बनाना है कॉर्ड क्या होता है जैसे यहाँ पर देखो यह हमने एक अगर सर्कल लिया इसमें हम कहीं पर भी 2 लाइन इस तरह से बना देते हैं जो की इसकी बाउंडरी को टच करता हो तो इसको हम बोलते हैं कॉर्ड आगे कहता है कि construct the perpendicular by sector of these cards यहाँ पर यह जो card है इनके perpendicular by sector हमें find out करने है जो कि हमारे इस तरह से आएंगे और यहाँ पर यह इस तरह से आएगा उसके बाद में कहता है where do they meet तो यहाँ पर पूंच रहा है कि कहां पर यह मिलते हैं यानि कि यह वाला point हम से पूंच रहा है ठीक है तो पहले हम क्या करत हैं यहाँ पर compass में 4 cm ले लेते हैं तो यहाँ पर यह हम इसके जो यह pointer है इसको रखेंगे इस 4 के ऊपर और यहां पर यह जीरो लेंगे इस तरह से ठीक है तो अब यह 4 cm से बाद कर लेगे और इस तरह से यह circle जो है वो हम draw कर लेंगे ठीक है तो यह हमारा circle हो गया अब यहां पे हम से क्या पूछ रहा है कि इसकी हमें पहले दो cord बनानी है और उनके perpendicular bisector find out करने है तो यहां पे हम पहले दो cord बना लेते हैं देखो यहां पे हम क्या करते हैं एक cord इस तरह से यह बना लेते हैं दूसरी cord हम इस तरह से यह बना लेते हैं अब यह कहां पे मिल रहे हैं यह देखो यह point हो जाएगा यह point हो जाएगा तो पहले हम इसका perpendicular bisector बना लेते हैं और यहां पे यह जो हमने point लिया था यह क्या था center हम माल लेते हैं इसको c तो हम क्या करेंगे इस compass में इस pointer को यहां रखेंगे और इसमें जो distance लेंगे वो इस line का आधे से ज्यादा होना चाहिए तो हम इसको इतना ले लेते हैं एक arc इधर बना लेंगे एक arc इधर बना लेंगे उसके बाद में हम इस pointer को यहां पर रखेंगे फिर एक arc इधर बना लेंगे और एक arc इधर बना लेंगे similarly यहां पर हम इस point को यहां रखेंगे एक arc इधर बना लेंगे एक arc इधर बना लेंगे और फिर इस point को हम यहां पर रखेंगे और एक आर्क इधर बना लेंगे और फिर एक आर्क इधर बना लेंगे अब यहां पर यह आर्क और यह आर्क एक दूसरे को कट नहीं कर रही है तो हम इस आर्क को थोड़ा लंबा कर देंगे इस तरह से ठीक है तो यह हमारा आ गया अब यहां पर हमें एक ये पॉइंट मिल रहा है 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 तो पहले हम इन दो पॉइंट्स को मिला देते हैं इस तरह से ठीक है उसके बाद में हम इन दो पॉइंट्स को मिला देते हैं इस तरह से अब यहाँ पे देखो यह जो लाइन गई परपेंडिकलोर बाइसेक्टर और यह जो परपेंडिकलोर बाइसेक्टर है यह एक दूसरे को इस पॉइंट पे काट रहे हैं और यह पॉइंट हमारा क्या है यह हमारा सेंटर सी तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो तो ये जो हैं वो center पे मिलते हैं questions हम आप next lecture में करेंगे next questions आज के लिए बस इतना ही